किसान आंदोलन को लेकर दिल्ली पुलिस को स्पेशल ब्रांच ने अलर्ट भेजा है। आपने देखा होगा पिछले दिनों किस तरीके से शंभू बॉर्डर पर किसानों ने कोशिश की कि वो दिल्ली की तरफ आगे बढ़े, लेकिन उन्हें रोक दिया गया। लेकिन इस बार उनकी ओर से अपनी स्ट्रैटेजी को बदला गया है। स्ट्रैटेजी ये कि इस बार बड़े जत्थे में हम दिल्ली की तरफ कूच नहीं करेंगे, बल्कि छोटे छोटे जत्थे बनाएंगे। चार चार पांच पांच लोग अपनी अपनी गाड़ियों से, छोटी छोटी गाड़ियों से दिल्ली की तरफ बढ़ेंगे। और सिर्फ इस बार पंजाब या हरियाणा से नहीं, बल्कि दिल्ली से, मध्य प्रदेश से और बाकी जगहों से भी किसान दिल्ली की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। और जैसे ही स्पेशल ब्रांच ने ये अलर्ट दिल्ली पुलिस को दिया, आनन फानन में दिल्ली पुलिस ने हर उस जगह पर नाकेबंदी कर दी है जहां से ये किसान दाखिल हो सकते हैं। जो आम गाड़ियां हैं उनकी चेकिंग की जा रही है। और इसी के साथ में अभी भी जो चिल्ला बॉर्डर है, जो गाजीपुर बॉर्डर है और जो टिकरी बॉर्डर है, वहां पर सुरक्षा जो आप पहले देख रहे थे, कंटीले तार लगाए गए हैं, किस तरीके से बैरिकेडिंग बढ़ा दी गई है, आम लोगों को आने जाने नहीं दिया जा रहा है, अगर बहुत जाने भी दिया जा रहा है तो पूछताछ की जा रही है। तो अभी भी वो खतरा सरकार पर से नहीं टला है, क्योंकि किसानों से कई दौर की बातचीत हुई, किसान मानने को तैयार नहीं है। और उसके बाद आज ये आह्वान किया गया था कि किसान दिल्ली की ओर बढ़ेंगे, लेकिन इस बार बस स्ट्रैटेजी इतनी बदल दी गई कि हम बड़े-बड़े जत्थे नहीं लेकर आएंगे, हम पुलिस को चकमा देने के लिए, जो प्रशासन उसको चकमा देने के लिए छोटे-छोटे जत्थों में आएंगे। और इसीलिए पुलिस ने हर उस जगह पर नाकेबंदी कर दी है। आपने देखा ही जो पंढेर हैं, जो इस पूरे जो प्रदर्शन है उसको लीड कर रहे हैं, उनकी ओर से भी कहा गया कि अभी समय लग सकता है। हमने आज के दिन का आह्वान किया है, लेकिन किसान अभी आना शुरू हो रहे हैं, तो हो सकता है कि आपको आज वो असर ना दिखे, कल और परसों आपको वो असर दिखे। और हम इसके जरिए आपको ये भी अलर्ट कर रहे हैं, क्योंकि आपको आना जाना पड़ सकता है इस ट्रैफिक रूट से और ऑफिस आवर्स में आपको दिक्कत हो सकती है, इसीलिए आप ऑल्टरनेट रास्ते से भी अपने ऑफिसेज जा सकते हैं, दिक्कत आपको हो सकती है। और इसीलिए हम कह रहे हैं कि गाजीपुर चिल्ला बॉर्डर पर जब आप जा रहे हैं तो थोड़ा सोच समझ कर जाइएगा, हो सकता है कि वहां पर आपको ज्यादा ट्रैफिक मिले इसके चलते। लेकिन अभी सरकार पर से ये पूरा खतरा हटा नहीं है, अभी भी किसान अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं, डटे हुए हैं, वो पीछे हटने को तैयार नहीं है। पिछले दिनों किस तरीके से हमने जो प्रदर्शनकारी हैं, जो प्रशासन है, उनके बीच में तनातनी देखी थी, आंसू गैस के गोले दागे गए थे, किसान घायल भी हुए थे, लेकिन वो पीछे हटने का नाम नहीं ले रहे थे। लेकिन एक बार फिर से मुश्किल के बादल सरकार पर, खासतौर पर केंद्र सरकार पर मंडरा रहे हैं।